Hello viewers welcome back to my channel Himachali Kalpna creative vlogs. कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। सो, यहाँ पे आज मैं ना आपसे मिल रही हूँ 12 से 15 दिन बाद और अभी जो टाइम है शाम का हो रहा है मतलब इवनिंग का टाइम हो रहा है। और ये थोड़ी सी दिन की मैंने क्लिप ली थी तो वो यहाँ पे ऐड कर दी है आधी की।
ये वाली कहीं और से ली ना।
Everyone welcome back to my channel Kalpana creative vlogs. कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। सो, अभी ना शाम का टाइम हो रहा है और हम लोग ऊपर थे तो नीचे आ गए हैं और बहुत दिन बाद आपसे मिल रही हूँ बहुत दिन बाद। मतलब समझे कि 12 से 15 दिन हो चुके हैं और व्लॉग मैंने नहीं बनाया आज कैमरा है वो हाथ में उठाया हुआ है। कैसे हैं आप सब कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। और मेरा थोड़ा सा इतने दिन में ना बहुत थोड़ी सी मतलब बोलते हैं ना मेंटली परेशानी थी। आ, जो है मतलब मैंने आ, ऐसे इंसान को खोया है जिनके सामने मैं बड़ी हुई हूँ और मेरे मायके साइड से। तो बहुत ज़्यादा पेनफुल डेज़ गए हैं ये वाले। बारह से पंद्रह दिन हो गए हैं आज तो। और इस वजह से व्लॉग्स नहीं आए और मेरा भी मतलब मायके आना जाना स्पेशली गाँव वहाँ था। उस वजह से जो है मन भी नहीं कर रहा था और मेंटली फिज़िकली इमोशनली बहुत ज़्यादा वीक फील कर रही थी। काफ़ी दिन हो चुके हैं इस बात को। और बस मतलब आज मैंने सोचा कैमरा उठा देती हूँ, बहुत लंबा टाइम हो गया है। कैसे हैं आप सब कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि आप कहाँ हो, कहाँ गायब हो। मैं किसी को इवन मैंने रिप्लाई तक नहीं किया है और वो मैसेज ऐसे के ऐसे ही हैं। आज जाके मैं थोड़ा सा एक्टिव हुई हूँ और मन बहुत अजीब सा हो रखा था इतने दिन से। बाकी जो है मैं कभी व्लॉग में आपके साथ अच्छे से शेयर करूँगी। सो अभी ना ज़्यादा मैं शेयर नहीं कर रही हूँ, थोड़ी सी अपडेट देनी थी। पुराना व्लॉग है, इसी में डाल रही हूँ, आप उसको देख लीजिए, थोड़ा बहुत वॉइस ओवर मैं उसमें कर लूँगी। आई होप आपको पसंद आएगा। बाकी कंटिन्यू जो व्लॉग है वो कल से देखने को मिलेंगे आपको। आप पुराना व्लॉग देखिए। डे बिफोर जो मिस हैपनिंग हुई थी उससे पहले दिन का व्लॉग है, वो आप देख सकते हैं। सो आप उसको देखिए, मैं आपसे कल मिलूँगी। सो, ये बहुत पहले का व्लॉग है। यहाँ पे ना मैं आज आपके साथ सिंपल सी जो है चिली पनीर की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। और क्योंकि आज ना मतलब ऐसे ज़्यादा मतलब मन नहीं करा था बनाने का व्लॉग तो मैंने सोचा चलिए पुराना व्लॉग मैंने एडिट करके रखा है, इसे ही डाल देती हूँ। सिंपल यहाँ पे ऑयल में ना थोड़ा सा प्याज को मैंने भून लिया मोटा मोटा कट किया था। और यहाँ पे सारे सॉसेस मिक्स किए हैं। इसमें जो है विनेगर और जो है सोया सॉस वगैरह वो सारा मिक्स कर दिया था। और यहाँ पे देखिए जो टमाटर की प्यूरी थी ना वो मैंने ऐड कर दी है इसमें। तो अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। प्याज भी हल्का सा जो है वो हो गया है। तो ज़्यादा पकाना नहीं है, सॉसेस भी डाल दिए थे। और यहाँ पे ना मैं एक और आइटम बना रही थी। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा तड़का मैंने दाल के लिए रखा था। आदि के लिए मैंने दाल लगानी थी तो मलका की दाल बना रही थी यहाँ पे। तो अच्छा ऑप्शन हो जाता है मेरे लिए तो क्योंकि पनीर के पीसेस मैं ऐसे भी ऐड कर देती हूँ। थोड़ा सा स्पाइसी बनता है ना ये चिल्ली पनीर तो उस वजह से ना तो जो है मैं मिर्ची वगैरह इसमें ऐड की थी तो आदि के लिए सेपरेट देखिए दाल में तड़का लगा दिया है, चपातियाँ यहाँ पे बना रही हूँ। और ये व्लॉग शायद जो है दस से पंद्रह दिन पहले का है, एडिट करके रखा था, डे बिफोर जब मिस हैपनिंग हुई थी उससे पहले दिन का व्लॉग है। और बस यहाँ पे देखिए ये सब जो है बन के रेडी है और अच्छा बनता है, काफ़ी अच्छा, चपातियाँ भी तैयार थी।
हो चुकी हूँ फ्री, अब करते हैं लंच क्योंकि मैंने नहीं किया, बाकी सबने कर दिया था। और अभी बर्तन भी बहुत सारे धोने हैं और इसके साथ साथ ना मुझे कपड़े भी थोड़े वॉश करने हैं, तो बस फटाफट से ना खाना खा लेती हूँ, पहले भूख भी लग रही है। एक्चुअली सुबह से मैंने नहीं खाई थी, सुबह मन नहीं कर रहा था। अब जो है मैं गाजर का हलवा था बच्चा, वो भी थोड़ा गर्म कर रही हूँ। सो चलिए खाना खाते हैं।
हो गया और अब लगी हूँ यहाँ सफाई करने और आदि भी उठी है सो के उसके पापा के पास है। अब जो है मेरा लास्ट काम रहता है किचन क्लीन करने का, मतलब इसके बाद मुझे कपड़े भी थोड़े से वॉश करने हैं। एक्चुअली मैंने जो है सुबह ही जो वुलन वाले हैं वो इजी में डाल दिए थे, तो अब जो है वो थोड़े थोड़े आदि के नहाने के थे वो हैं और थोड़े से और कपड़े भी हैं। तो फटाफट से पहले किचन क्लीन करती हूँ, फिर थोड़ा आदि के साथ टाइम स्पेंड करके उसके बाद कपड़े धोऊंगी। टाइम बताऊँ तो आपको एक बजे के आसपास हो रहा है, मैं दो ढाई बजे फ्री होती हूँ। तो चलिए फटाफट करते हैं किचन की सफाई। और उसके
पिछले दिनों में इतना कुछ हो गया है ना, और मतलब बहुत सारी चीज़ें हुई थी और मैं जो है बहुत ज़्यादा अपसेट थी इमोशनली और मेंटली बहुत ज़्यादा। और बहुत अजीब लगता है जब आप किसी अपने को खोते हो ना, और जिनके जो है जिनके साथ आपकी अटैचमेंट होती है और फैमिली के सबसे बड़े सदस्य थे वो मेरे मायके साइड से। सो बहुत अजीब सा मोमेंट था वो वाला। मतलब बोलते हैं ना जब आप ऐसा सुनते हो तो थोड़ा सा माइंड वॉश हो जाता है, तो वो सिचुएशन मेरे साथ हो गई थी। और इस बीच में जो है बहुत सारी चीज़ें हुई, मैं मायके भी गई आई, दो तीन बार गई थी। और अब जो है इस चीज़ को बहुत टाइम हो गया, मतलब दस से पंद्रह दिन हो गए हैं। थोड़ा सा हम इस चीज़ से बाहर निकल गए हैं हम सारे ही फैमिली वाले, मेरे मायके साइड से भी। और हमारा बचपन ऐसा है ना, साथ साथ गुजरा है उनके साथ, मतलब उनकी बोलते हैं ना छत्र छाया में वैसे वाला। और आना जाना बहुत अटैचमेंट बहुत ज़्यादा थी। और हम ना मतलब फैमिली में मायके साइड से मेरे पापा वगैरह ब्रदर्स सारे जितने भी हैं इमोशनली बहुत ज़्यादा अटैच्ड हैं। और वैसे तो आना जाना बहुत कम होता है, सब अपनी लाइफ में बिज़ी हो जाते हैं, बट फैमिली ना, जो फैमिली का बॉन्ड होता है वो जब आ, किसी एक सदस्य की वजह से टूटना शुरू हो जाता है ना, मतलब एक के चले जाने से तो बिखर से जाते हैं। तो वो वाली फीलिंग ना मुझे आ रही थी ऐसे ही, क्योंकि वो घर के बड़े सदस्य थे। तो अभी से लगने लग गया था कि हाँ जो है किसी अपने को और किसी घर के बड़े मेंबर को खोया है तो बहुत अजीब लग रहा था। सभी को लग रहा था जितने भी मेरे ब्रदर्स हैं और इस बारे में डिटेल में मैं आपसे कभी और वीडियो में शेयर करूँगी। ज़्यादा मैं एक्सप्लेन नहीं करना चाहती बट आप सोच सकते हैं कि अगर आपने कोई अपना खोया है अपना आ, अपने लाइफ में और अपने फैमिली का कोई मेंबर खोया है तो कितना मतलब वो वाली सिचुएशन हो जाती है बहुत हार्ट ब्रेक वाली सिचुएशन हो जाती है। तो वही सब जो है पिछले कुछ दिनों से ना इसी दौर से जो है मैं गुज़री हूँ। और बहुत लंबा टाइम है इतना व्लॉग में मैंने कभी भी जो है गैप नहीं दिया है अपने, हमेशा कंटिन्यूटी रखी है। बट इस बार ना पता नहीं क्या मतलब अजीब सा मतलब बहुत ज़्यादा इवन हस्बैंड भी मेरे बहुत ज़्यादा दो तीन दिनों से मुझे बोल रहे थे कि अब जो है व्लॉग्स शुरू कर दे और मुझे मैसेजेस भी बहुत सारे आ रहे थे। तो मन ही नहीं कर रहा था मतलब अंदर से होता है ना एक अजीब सी फीलिंग थी। अब जाके थोड़ा सा इन सब चीज़ों से बाहर निकले हैं और अब सोचा कि चलिए बैक टू रूटीन हो जाते हैं। और जब आप फिर अपने वापस आ जाते हैं ना अपने डेली रूटीन में आपको याद आ जाता है ना कि ये सारी चीज़ें होने के बाद वापस आ जाते हो तो अब आपको रियलाइज़ होता है कि हाँ लाइफ गोज़ ऑन, कुछ नहीं रुकता है, सब कुछ जो है कंटिन्यू होता है। और शायद इसी का नाम ज़िंदगी है, रुकने का नाम नहीं है। और कुछ टाइम के लिए आपको लगता है ना कि आ, सारी चीज़ें आपके अगेंस्ट हो रही है, ऐसा क्यों हुआ, बट बहुत सारे टाइम के बाद आपको जब चीज़ें रियलाइज़ होती है, आप जो है प्रैक्टिकल लाइफ में आते हो तो ये सारी चीज़ें जो है नॉर्मल लगती है। और ये हर इंसान के साथ होता है, उस सिचुएशन में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, बट आगे आगे जो है जैसे दिन बीतते जाते हैं तो इंसान जो है बाकी सारी चीज़ों में जो है अपनी दिनचर्या में मस्त हो जाता है। और यही लाइफ का पार्ट है, ये सबके साथ होता है, जिसकी भी लाइफ में ये सारी चीज़ें हो रही होती है। और बस ये व्लॉग ना अपडेट मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, और कल से जो है मैं प्रॉपर व्लॉग बनाऊंगी। ये पुराना व्लॉग मेरे पास था और मैंने सोचा इसे ही डाल देती हूँ क्योंकि बहुत मेहनत लगती है व्लॉग बनाने में। सो इतना जो है लंबा सा व्लॉग जो है वो वेस्ट हो जाता मेरा, तो मैंने सोचा इसे ऐड कर देती हूँ। और बहुत सारे लोग जो है अपडेट मांग रहे थे कहाँ हो, और क्योंकि मैंने जो है ना कुछ मतलब ऐसे पोस्ट भी नहीं किया था, कुछ भी नहीं, मतलब इतने टाइम से मेरा जो इंस्टाग्राम अकाउंट है, फेसबुक और ये यूट्यूब जो है वो बिल्कुल बंद था। पंद्रह से जो है चौदह पंद्रह दिन हो चुके हैं। सो आई होप गाइज़ आपने ये व्लॉग एंजॉय किया होगा और कल से जो है प्रॉपर व्लॉग बनाऊंगी। Thank you so much guys for watching, lots of love guys, bye bye.